My dear students, you all are welcome to our channel The White Slate Padhai. और हम लोग आज अपने Quadrilaterals के 8.1 एक्सरसाइज के आगे के क्वेश्चंस करने वाले हैं। हमने पहले ही फोर क्वेश्चंस अपने कर लिए थे और सारी की सारी चीज़ें जो हमें चतुर्भुज के बारे में, Quadrilaterals के बारे में पता होनी चाहिए वो सब ऑलरेडी कर ली हैं। तो अब आज हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव से शुरू करने वाले हैं कि आखिर क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को रीड करते हैं, जानते हैं कि क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे क्या करने के लिए कह रहा है। So question number five is saying that show that if the diagonals of a quadrilateral are equal and bisect each other at right angles then it is a square. तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो हमसे कह रहा है कि अगर किसी गिवन quadrilateral की जो डायगोनल्स हैं वो इक्वल हो, एक दूसरे को बाइसेक्ट करती हो नाइन्टी डिग्री पर, तो वो एक स्क्वायर होगा। ठीक है, तो बस इसी चीज़ को हमने पहले भी किया हुआ था एक क्वेश्चन में, कुछ उसी टाइप से इस बार भी करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि हमें क्या-क्या गिवन है और उसके बेसिस पर हम क्या-क्या चीज़ें निकाल सकते हैं। तो पहले तो इन्होंने हमें सिर्फ यही दिया हुआ है कि एक quadrilateral है, ठीक है, और हमें उसे जो है स्क्वायर प्रूफ करना है। ठीक है, एक quadrilateral है और उसमें इन्होंने हमें क्या-क्या दिया हुआ है, देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में इन्होंने हमसे कहा है कि एक कोई भी quadrilateral है, एक चतुर्भुज है ए बी सी और डी। अब इस चतुर्भुज की दोनों की दोनों जो डायगोनल्स हैं, मेरी जो विकर्णें हैं वो एक तो बराबर हैं, मतलब कि जो गिवन है मुझे यहाँ पे दिया हुआ है वो है ए सी जो है वो डी बी बी डी के बराबर है, दोनों डायगोनल्स विकर्णें बराबर हैं। इसके अलावा ये दोनों विकर्णें एक दूसरे को जो है ऐसे प्रतिच्छेदित करती हैं कि वो भी बराबर हो जाएं। तो मतलब यहाँ पर ए ओ जो है वो सी ओ के इक्वल है और ऐसे ही डी ओ जो है वो आपका बी ओ के इक्वल है। ठीक है, और साथ में आपका angle A O B is equal to angle C O B is equal to angle D O C and it is equal to angle A O D, और ये सब इक्वल हैं आपके नाइन्टी डिग्री के। ये इतनी चीज़ें मुझे इन्होंने दे रखी हैं और अब मुझसे ये कह रहे हैं कि इस चतुर्भुज को मुझे एक समचतुर्भुज के रूप में बताना है कि सॉरी, इसको मुझे ये कहना है कि ये हमारा एक स्क्वायर है, समचतुर्भुज नहीं, समचतुर्भुज तो रोम्बस होता है। मुझे इसे एक ये बताना है कि ये मेरा वर्ग है, स्क्वायर है एक। तो स्क्वायर प्रूव करने के लिए फिर वही कंडीशन आती है कि हमें एक तो A B, B C, C D और ए डी को बराबर प्रूफ करना होगा, क्योंकि जो हमारा वर्ग होता है उसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, स्क्वायर की चारों साइड्स इक्वल होती हैं। और इसके अलावा एक और चीज़ करनी होगी कि कोई भी एक एंगल इनमें से, चाहे ए चाहे बी चाहे सी या डी को मुझे 90 डिग्री भी प्रूफ करना होगा, क्योंकि स्क्वायर के दोनों की दोनों साइड्स जहाँ मिलती है, दोनों भुजाएं जहाँ मिलती है वर्ग की, वहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनता है, 90 डिग्री का एंगल बनता है। तो ये दो चीज़ें मुझे किसी भी तरह से प्रूफ करनी होंगी। तो सबसे पहले तो मैं अपने साइड्स को इक्वल प्रूफ करने के लिए कोई काम कर लेती हूँ कि मैं साइड्स को इक्वल जो है वो प्रूफ कर पाऊँ। तो देखो आप अगर ये दोनों ट्रायंगल हम ले लेते हैं ए ओ बी और बी ओ सी, तो इसमें बी ओ जो है वो कॉमन है, उसके अलावा हमारा ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल है और ए ओ और ओ सी भी इक्वल है। तो यहाँ पर हमारा एस ए एस जो है आसानी से लग सकता है, ठीक है। तो हम एस ए एस के थ्रू इन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर सकते हैं। और एक बार अगर ये दोनों ट्राइंगल्स जो हैं वो कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं, सर्वांगसम हो जाते हैं, तो फिर मैं कह सकती हूँ कि सी पी सी टी के थ्रू ए बी जो है वो बी सी के बराबर है। और ऐसे ही आगे मैं सिमिलरली लिख दूंगी कि अगर मैं इन दोनों ट्राइंगल्स को लूँ तो ये दोनों भुजाएं बराबर हो जाएंगी, ये दोनों ट्राइंगल लूँ तो सी डी और ए डी बराबर हो जाएगी, ये दोनों ट्राइंगल्स लूँ तो ए डी और ए बी बराबर हो जाएगी। एक और क्वेश्चन बिल्कुल एग्जैक्टली इसी तरीके का हम पिछले वाली वीडियो में कर चुके हैं, तो आज हम फिर से एक बार इसको करके जो है अपना आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। देखिए लिखने का तरीका वही रहेगा, in triangle A O B and triangle C O B, Hindi वाले बच्चे इनकी जगह लिखेंगे यहाँ पे नॉर्मल कि त्रिभुज ए ओ बी और त्रिभुज सी ओ बी में। फिर आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे इन दोनों में जो भी हमने इक्वल निकाला था, A O is equal to C O given, ठीक है। फिर देखो यहाँ से angle A O B is equal to angle C O B is equals to 90 degree, ये भी आपको गिवन है, ऊपर ऑलरेडी मैंने गिवन सारी चीजें क्योंकि लिख ली थी, ठीक है। इसके अलावा O B is equal to B O, ये है हमारा कॉमन, दो चीजें दी हुई थी और एक हमारी कॉमन भुजा जो है वो निकल आई। तो फिर वही by S A S triangle A O B is congruent to triangle C O B. Hindi वाले बच्चे भी यही लिखेंगे कि एस ए एस द्वारा ए ओ बी त्रिभुज सी ओ बी त्रिभुज के सर्वांगसम है। बिल्कुल आप इसी साइन लैंग्वेज में लिखिए, मैथ्स इसीलिए इजी बनाई जाती है साइन लैंग्वेज के साथ, ताकि बहुत सारी कहानी हमें ना लिखनी पड़े, ठीक है। अब आगे फिर सी पी सी टी के द्वारा, by C P C T we can say now A B is equal to B C, कि ए बी बी सी के इक्वल हो गई। अब इसके आगे दोबारा से यही कहानी बाकी सब त्रिभुजों के लिए लिखने की जगह हम लिख लेंगे similarly B C is equal to D C या फिर सी बी सी डी, ठीक है, फिर C D is equal to D A and D A is equal to A B, ठीक है। ऐसे ही जब आप बाकी के ट्राइंगल्स अगर लेंगे तो ये चार चीजें भी निकल कर आ जाएंगी, तो उसे बार-बार लिखने की जरूरत नहीं है। अब by 1 2 3 and 4, A B is equal to B C is equals to C D is equals to D A. Thus A B C D is, बस ये लिखने की जरूरत नहीं है, दस A B C D is square अभी नहीं, क्योंकि स्क्वायर प्रूफ करने के लिए हमें सारी भुजाओं का भी बराबर होना, अ, सॉरी, एक 90 डिग्री का एंगल होना भी ज़रूरी है, तो वो अभी हमने प्रूव नहीं कर पाया। हमने सिर्फ इतना ही किया है कि चारों भुजाएं जो है वो बराबर हो गई। तो चलो 90 डिग्री का एंगल भी देख लेते हैं कैसे कर सकते हैं। तो अभी अभी हमने इस चीज़ के बारे में जो है, अ, पिछले क्वेश्चंस में भी डिस्कस किया था। अगर आप पिछली वीडियो देखेंगे कि आपका जो है यहाँ पर ये दोनों भुजाएं जो है वो एक दूसरे के पैरेलल हो जाती हैं। अब पैरेलल होने के लिए भी ये आता है कि आखिर ये देखो पैरेलल कैसे हो रही है, हमने तो सिर्फ इक्वल प्रूफ किया है, हमने ये तो कहा ही नहीं कि वो पैरेलल है, है ना, हमने सिर्फ इक्वल प्रूफ किया है। तो इसके लिए तो साफ-साफ ऐसे ही नॉर्मली आप लिख सकते हो कि जब आपकी डायगोनल्स जो हैं वो इक्वल होती है, 90 डिग्री पे कट करती है किसी चतुर्भुज में, तो वो अपने आप ही जो है एक पैरेललोग्राम बन जाता है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ हमने क्योंकि इस, इसको प्रूव कर दिया है कि ये हमारी सारी भुजाएं बराबर है, मतलब ऑपोजिट भुजाएं भी बराबर ही हैं, तो इसे एक पैरेललोग्राम तो हम बिल्कुल मान ही सकते हैं। A B is equals to B C is equals to C D is equals to D A तो हमने यहाँ पे प्रूफ कर ही दिया है। दोनों डायगोनल्स जो हैं वो इक्वल है, 90 डिग्री पे कट कर रही हैं, तो इसका मतलब इतना तो मैं कह सकती हूँ, दस A B C D is a rhombus. इतना तो मैं कह ही सकती हूँ कि ये एक रोम्बस है, कम से कम इतना तो मैंने प्रूफ कर लिया। और अगर ये रोम्बस है इसका मतलब इसकी आमने सामने वाली भुजाएं जो हैं वो आपकी पैरेलल होंगी, एक दूसरे के समांतर रेखाएं होंगी। और जब तक समांतर नहीं होती ना तब तक मैं इन दोनों को त्रिज्या के एक ही ओर बनने वाले अंतरीय कोण नहीं मान सकती थी, मतलब कि ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ बनने वाले इंटीरियर एंगल्स नहीं मान सकती थी। अब लेकिन मैं मान सकती हूँ इन्हें आराम से कि मेरा ये जो है ये दोनों हमारे इंटीरियर एंगल्स हैं जो एक ही तरफ बन रहे हैं, और साथ में मुझे इन दोनों को इक्वल भी प्रूफ करना होगा। तो देखिए लिखती हूँ मैं दोबारा से, देखिए एक बार अच्छे से। In triangle A B C And triangle B C D, बड़े ट्राइंगल के बारे में बात हो रही है, ए बी सी और बी सी डी, ठीक है, ए बी सी और बी सी डी। इसमें पहली चीज जो है वो हो गई आपकी A B is equals to B C proved above. अभी अभी हमने इस चीज को ऊपर जो है वो प्रूव किया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चीज आप यहाँ पे देखिए, A C is equals to B D, ये आपको गिवन है कि डायगोनल्स जो हैं वो दोनों की दोनों आपकी इक्वल हैं, ठीक है। तो एक तो ये हो गया, सॉरी यहाँ पे A B is equals to D C लिखना चाहिए था मुझे, A B is equals to D C, ठीक है, A B is equals to D C proved above है। और उसके अलावा B C is equals to C B, ये वाली कॉमन हो जाएगी ताकि मुझे तीनों मिल जाएं, इसलिए मैंने ऐसा किया क्योंकि ए बी जो है वो इसके भी तो इक्वल है, तो इन दोनों को ले लिया, ये कॉमन एक भुजा निकल के आ रही थी ये ले लिया। तो अब देखो by S S S triangle A B C is congruent to triangle B C D, A B C और बी सी डी कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। तो सिंपल फिर से by C P C T, C P C T के थ्रू क्या हो जाएगा, मुझे एंगल बी और एंगल सी इक्वल चाहिए थे, वो इक्वल हो जाएंगे, angle B is equals to angle C, ठीक है। यहाँ पे ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर हो गया, ठीक है। देखो इतना आसान नहीं है, एक रिजल्ट से दूसरे रिजल्ट की तरफ जाना होता है हमें ध्यान में रखते हुए प्रॉपर्टीज अलग-अलग। तो अभी तक मैंने सिर्फ इतना प्रूव कर पाया कि दोनों एंगल बराबर हैं। अब देखिए नेक्स्ट चीज, angle B plus angle C is equals to 180 degree. क्यों? आप इन्हें को इंटीरियर एंगल्स कह सकते हैं या फिर interior angles on same side of transversal, ये आपने पढ़ा हुआ है इसलिए वही टर्म यूज कर रही हूँ। हिंदी में इसको बोलेंगे आप त्रिज्या के एक ही ओर बनने वाले अंतरीय कोण, वो जो होते हैं उन दोनों को प्लस करके हमेशा 180 डिग्री आता है। एक बार मैं ये फिगर बना के आपको दिखा दूं अगर याद नहीं आ रहा। ये दोनों एंगल्स के बारे में यहाँ पर बात हो रही है कि जब ये दो लाइंस जो हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं तो इन दोनों एंगल का जो सम है वो 180 डिग्री होता है, क्योंकि ये आपके ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ बनने वाले इंटीरियर एंगल्स हैं। तो इन एंगल्स के बारे में यहाँ पे हमने बात की है। अब देखो यहाँ से मुझे पता था एंगल बी और एंगल सी इक्वल हैं, so angle B plus angle B is equals to 180 degree मैं यहाँ लिख सकती हूँ, क्योंकि यहाँ ऊपर अभी है कि proved above that angle B is equals to angle C, ठीक है। तो twice of angle B is equals to 180 degree, so angle B would be equal to 180 upon 2, मतलब कि 90 degree. Thus we can say या फिर thus A B C D is a square. आखिरकार हमने प्रूव कर लिया कि हमारा ए बी सी डी एक स्क्वायर है अगर उसकी दोनों डायगोनल्स इक्वल हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करती हैं 90 डिग्री पर, तो ठीक है। तो हमने एक हमारा यहाँ पे वर्ग जो है ए बी सी डी को प्रूव कर लिया है। तो ये चीज़ आपने पहले वाले क्वेश्चंस में भी की थी और सेम इसी तरीके की चीज़ दोबारा से भी की है। तो ऐसे ही चीज़ें आपस में एक दूसरे को रिलेट करती हुई यूज़ हो जाती हैं। अब अगर हम सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें फिगर ऑलरेडी हमें गिवन है और उस फिगर के बेसिस पे हमसे इन्होंने दो क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे हुए हैं। चलिए देखते हैं। अब आगे के क्वेश्चंस भी आसान हैं, ये भी आसान नहीं लगे अगर आपको तो कोई बात नहीं, थोड़ी प्रैक्टिस करने से आसान लगने लग जाएंगे ये वाले भी, ठीक है। पर मैं ये, मुझे लगता है कि आगे जो फिगर बेस्ड क्वेश्चंस हैं वो और भी आसान हैं। तो अब देखो सिक्स्थ क्वेश्चन में ये हमें एक फिगर इन्होंने दे रखी है और बोल रहे हैं कि A B C D is a parallelogram, जहाँ पे ए सी डायगोनल जो है वो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रही है और हमें दो चीज़ें यहाँ पर प्रूव करके दिखानी है। पहले तो इन्होंने कहा A B C D is a parallelogram, तो मैं फिगर बना देती हूँ। ए बी सी और डी एक पैरेललोग्राम है। यहाँ पे जो डायगोनल है ये एंगल ए को बाइसेक्ट कर रही है, मतलब ये दोनों एंगल्स मेरे इक्वल हैं आपस में। अब मुझसे क्वेश्चन जो पहला इन्होंने किया है इसमें फर्स्ट पार्ट जो है वो कह रहा है एंगल सी को भी बाइसेक्ट करती है, ठीक है। ये दिखाना है मुझे A C bisects angle, angle C as well, एक तो ये दिखाना है मुझे और दूसरा दिखाना है मुझे A B C D is a rhombus, कि ये जो ए बी सी डी है इज अ रोम्बस, ये एक समचतुर्भुज है। वैसे तो इन्होंने यहाँ पे मुझे समांतर चतुर्भुज दे रखा है, पैरेललोग्राम दे रखा है, पर ये मेरे से कह रहे हैं कि इसे रोम्बस प्रूव करो। तो पहले चीज देखते हैं कि इसके आधे आधे, इसको भी आधा कर रही है, ये चीज पहले प्रूव करने की कोशिश करते हैं। देखो अगर मैं इन्हीं दोनों ट्रायंगल्स को ले लेती हूँ, ऑलरेडी इन्होंने कहा है पैरेललोग्राम है, मतलब डीसी जो है वो ए बी के इक्वल हो गया और ए डी जो है वो यहाँ पर बीसी के इक्वल हो गया और इसके अलावा इन दोनों के बीच का एक एंगल भी इक्वल है। तो मैं आराम से एस ए एस के थ्रू जो है यहाँ पर अपना प्रूव कर सकती हूँ कि ये दोनों ट्राइंगल्स जो हैं वो कॉन्ग्रुएंट हैं और एक बार कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो सीपीसीटी से इसके सारे पार्ट्स इक्वल हो जाएंगे। चलो देखो फर्स्ट वाले पार्ट को करने के लिए मैं कौन-कौन से त्रिभुज ले रही हूँ, ए डी सी और दूसरा त्रिभुज ले रही हूँ ए बी सी।
ए डी सी ये ऊपर वाला और ए बी सी नीचे वाला। पहले मैं लिख लूँगी यहाँ पर A D is equal to B C, ठीक है, क्यों? क्योंकि A B C D is a parallelogram, तो उसकी ऑपोजिट साइड जो हैं वो इक्वल होती हैं। उसके बाद फिर angle D A C is equals to angle B A C, क्यों? क्योंकि ये गिवन है क्वेश्चन में, बोल रहा था, उसने खुद ही बोला था कि ये दोनों इक्वल हैं। उसके अलावा देखिए आप A C is equals to C A जो है वो कॉमन है, तो तीन पॉइंट्स यहाँ मुझे चाहिए थे, वो तीन पॉइंट्स निकल कर आ गए। तो मैं लिख सकती हूँ यहाँ पर by S A S triangle A D C is congruent to triangle A B C, so by C P C T angle D C A, ये वाला angle is equal to angle B C A, जो कि मुझे करना था कि ये वाले दोनों एंगल इक्वल हैं, तो वो दोनों मैंने यहाँ पे प्रूफ कर दिए। तो पहला पार्ट तो देखो प्रूव हो गया। अब दूसरा है A B C D is a rhombus. Rhombus proof करने के लिए बस एक ही काम करने की ज़रूरत है यहाँ पर, और वो है कि इसकी सारी की सारी जो, अ, भुजाएं हैं, जो सारी की सारी साइड्स हैं, वो इक्वल प्रूव हो जाएं। रोम्बस के लिए बस इतना ही मेरे लिए काफ़ी है। ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं तो उनके सारे पार्ट्स भी इक्वल हो जाएंगे, तो ना सिर्फ सीपीसीटी से ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे, बल्कि आपके सीपीसीटी से जो मैं चाहती हूँ, जो हम चाहते हैं, वो चीज़ भी इक्वल हो जाएगी। और वो चीज़ है आपकी, अगर आप इन्हीं दोनों ट्रायंगल्स को देखते हो कि A D is equal to A B, ठीक है, एंड इसके अलावा हम लोग क्या लिख सकते हैं, D C is equal to C B. और इस चीज़ से क्या निकल के आता है, अगर ए डी ए बी के इक्वल है और साथ में हमारा डी सी जो है वो बी सी के इक्वल है, एक तो ये आ गया और दूसरा पैरेललोग्राम ऑलरेडी गिवन था हमें, तो इससे हो जाएगा दस A B is equal to C D is equal to B C is equals to D A, so A B C D is a parallelogram, sorry is a rhombus. ठीक है, उसी एक से ही हमने आसानी से प्रूफ कर लिया कि ये जो है हमारी सारी भुजाएं बराबर हो गई, तो ये हमारा एक रोम्बस हो गया। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन में कह रहा है A B C D is a rhombus, show that the diagonal AC bisects angle A as well as angle C and diagonal BD bisects angle B as well as angle D. तो अब देखो जो चीज़ हमें दे रखी थी ऑलरेडी इसमें वो उसका यहाँ पे हमें सेवेंथ क्वेश्चन में उल्टा करने को कह रहे हैं। इन्होंने इस बार अब कह दिया कि ए बी सी डी एक रोम्बस है, एक A B C D rhombus दिया हुआ है और इसकी जो डायगोनल्स हैं वो क्या कर रही हैं यहाँ पर कि ए सी जो डायगोनल है वो एंगल ए को भी बाइसेक्ट कर रही है और एंगल सी को भी बाइसेक्ट कर रही है। ऐसे ही जो बी डी डायगोनल है वो एंगल डी को भी बाइसेक्ट कर रही है और एंगल सी को भी बाइसेक्ट कर रही है। ठीक है, ये मतलब कि सारे के सारे एंगल जो हैं वो बाइसेक्ट हो रहे हैं, ये चीज़ हमें प्रूव करनी है। और इस बार इन्होंने ऑलरेडी हमसे कहा है कि ए बी सी डी जो है वो एक रोम्बस है। ठीक है, तो रोम्बस की प्रॉपर्टीज होती हैं, सारे एंगल्स जो हैं वो यहाँ पर इक्वल होते हैं। इसी प्रॉपर्टी को हम रोम्बस की यूज़ करते हुए जो है आगे बढ़ेंगे और अपने क्वेश्चन को जो है प्रूव करने की कोशिश करेंगे। चलिए देखिए, हमें हमें ऐसा एंगल लेना है कि कैसे भी करके सीपीसीटी के थ्रू मैं इस चीज़ को प्रूव कर पाऊँ, जो हमारा निकल के आ पा रहा है इस चीज़ को मैं प्रूव कर पाऊँ। तो एक बार मैं अगर ए बी ए ये वाला ले लेती हूँ, ए बी डी ट्राइंगल, और दूसरी तरफ ले लेती हूँ मैं ये वाला triangle C B D triangle. ठीक है, सी बी डी और ए बी डी। तो एक तो इसमें मेरा कॉमन निकल के आ जाएगी ये वाली साइड, उसके अलावा ए बी जो है वो यहाँ पे डी सी के इक्वल हो जाएगी और ये इसके इक्वल हो जाएगी। तो अपने आप ही एस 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 से दोनों जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो ये दोनों ट्राइंगल मैंने यहाँ ले लिए, in triangle this A B D और सी बी डी। तो इसमें सबसे पहले A B is equals to C B, A B is equals to C B, ये बड़ा वाला एंगल लिया है हमने, और क्योंकि रोम्बस है तो ए बी और सी बी जाहिर सी बात है कि इक्वल ही है। और इसी तरीके से दूसरी चीज आप देखते हैं तो B D is equals to D B, ये मेरा कॉमन है, इसमें बस वही लिखोगे A B C D is rhombus. ठीक है, इसी तरीके से अगर आप लास्ट वाला लिखते हैं तो यहाँ पर आपका D A is equals to D B D C, D A is equals to D C, फिर से वही same A B C D is a rhombus, इस वजह से इससे आपका निकल के आएगा by S S S triangle A B D is congruent to triangle C B D. So by C P C T दो एंगल्स यहाँ पे बाइसेक्ट होना आराम से प्रूव हो सकते हैं। देखो इन दोनों वाले में अगर बड़े वाले दोनों हमने ले रखे थे तो ये दोनों एंगल्स को हम सीपीसीटी के थ्रू प्रूव कर सकते हैं कि बाइसेक्ट हो रहे हैं। Angle A D B is equal to angle C D B, और इसी के अलावा यहाँ पे लिख देती हूँ angle A B D is equal to angle C B D. ठीक है, तो अब दोबारा से पूरा का पूरा यही कहानी हमें दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब एक जैसी कहानी होती है तो हम हमेशा सिमिलरली शब्द का यूज़ करते हैं। और अब लेकिन आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पे कि अब हम ये वाले दोनों ट्राइंगल लेंगे, ए सी बी और ए सी डी। इन दोनों ट्राइंगल्स के बारे में अगर आप बात करते हैं तो हम प्रूव कर सकते थे एंगल ए और सी का बाइसेक्ट होना। ठीक है, तो अब ये लिख लोगे यहाँ पे similarly triangle A B C is congruent to triangle C D A and by C P C T angle D A C is equals to angle C A B and angle D C A is equals to angle B C A. ठीक है, तो हमने चारों चीज़ें जो इस पे पूछी गई थी बहुत ही इजीली प्रूव कर ली हैं। तो हर एक चीज़ में एक तो ध्यान रखना ही है कि हर क्वेश्चन में दो ट्रायंगल ऐसे चूज करने हैं जिनको आप कॉन्ग्रुएंट कर पाओ और कुछ आपके लाइंस एंड एंगल्स वाली प्रॉपर्टीज यूज होके सारा खेल जो है वो यहाँ पर अपने आप ही साफ हो जाता है। तो चलिए एट्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एट्थ क्वेश्चन कह रहा है A B C D is a rectangle in which diagonal A C bisects angle A as well as angle C. Show that A B C D is a square, diagonal B D bisects angle B as well as D. ठीक है, कुछ इसी टाइप का ही क्वेश्चन है हमारा एट्थ वाला भी। इस बार ए बी सी डी जो है वो एक हमें रेक्टेंगल दे रखा है। ठीक है, इस बार ए बी सी डी एक रेक्टेंगल दे रखा है, ए बी सी डी, और इसके अलावा कह रहे हैं ए सी जो डायगोनल है वो एंगल ए को बाइसेक्ट करती है और एंगल सी को भी बाइसेक्ट करती है, ये गिवन है हमें। अब दूसरा क्वेश्चन इन्होंने जो हमने हमसे पूछा है वो पहले तो कह दिया कि ए बी सी डी एक स्क्वायर है, ये प्रूव करो, और फिर कह रहे हैं कि बी डी जो डायगोनल है अगर इसको भी बना दिया जाए तो वो भी दोनों एंगल्स को जो है वो बाइसेक्ट करेगी। तो अभी जैसा क्वेश्चन हमने किया है ना वो बिल्कुल सेम देखो इसी तरीके का हो जाएगा बेटा। अगर मैं इन दोनों आ, को प्रूव ले लेती हूँ जो हमें दे रखे हैं ऑलरेडी, तो इसमें हमारा ये वाला साइड इसके इक्वल है, ये हमारा एक कॉमन है, और साथ में यहाँ पर आपके ये दोनों एंगल्स जो हैं वो भी इक्वल हैं। तो जब दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो हम सीपीसीटी के थ्रू फिर ऐसे केस में कह सकते हैं कि हमारी एडी जो है वो बी ए के भी बराबर है। ठीक है, वो हम कर सकते हैं कि साइड्स जो हैं वो भी हमारी इक्वल हैं, और एक बार साइड्स इक्वल हो जाती हैं तो ये स्क्वायर प्रूव हो जाएगा, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ जो है वो हम यहाँ पे कर सकते हैं अपनी ये कि, अ, जो हमें इन्होंने, अ, दूसरा वाला दे रखा है ये वाला, इसको अभी हम यहाँ पे जैसे प्रूफ कर चुके हैं बिल्कुल सेम उसी तरीके से करेंगे। चलो देख लेते हैं, इतना हार्ड नहीं है ये, बहुत इजी है। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रूफ करना है A B C D is a square.
फिर वही in triangle A D C and triangle A B C, A D C और ए बी सी, अगर हम दोनों ट्राइंगल्स ले लेते हैं तो एक तो बेटा देखना, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, ये सारे 90 डिग्री के होते हैं, ठीक है, एक ये सारे 90 डिग्री के होते हैं, तो इसमें सारे एंगल भी इक्वल हैं, पर हम यहाँ पे ए एस ए का यूज़ कर लेते हैं क्योंकि वो चीज़ हमें गिवन है। तो सबसे पहले angle D A C is equal to angle B A C, ठीक है, ऐसे ही similarly angle D C A is equal to angle B C A, ठीक है, ये था गिवन क्वेश्चन में। और उसके अलावा बीच में जो इनके लाइन है वो इक्वल है A C is equal to C A, जो कि हमारी कॉमन है। तो आप यहाँ पर देखोगे ए एस ए के द्वारा triangle A D C is congruent to triangle A B C, और जब ये दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो फिर by C P C T A B A D is equals to A B, and यहाँ से आप देखोगे अगर D C is equals to B C, मतलब कि सारी जो ह-, हमारी जो साइड्स थी वो इक्वल यहाँ पर प्रूव हो गई, क्योंकि ये एक रेक्टेंगल था तो रेक्टेंगल की ऑपोजिट साइड्स तो इक्वल प्रूफ होती ही होती हैं, लेकिन हमने यहाँ ए डी और ए बी को भी इक्वल प्रूफ कर दिया कि ए डी ए बी के इक्वल है, मतलब जो हमारी एक के बाद एक कॉन्सेक्यूटिव साइड्स थी वो तो प्रूव हो गई। तो A B C D is a square यहाँ पर प्रूव हो जाता है। सेकेंड चीज़ जो आती है कि डायगोनल बी डी जो है वो इन एंगल्स को भी बाइसेक्ट कर रही है, ये बताना है हमें। तो इस बार अब हम ये वाले ट्रायंगल्स लेंगे, मिटा देती हूँ मैं ये, ताकि जो ट्रायंगल्स लेने हैं सिर्फ उन्हीं के बारे में ध्यान दें। अब ये वाले दोनों ट्रायंगल्स लेंगे सेकेंड वाले पार्ट को प्रूफ करने के लिए। चलिए देखिए, in triangle B A D and triangle and triangle B C D and triangle B C D, ये दोनों ट्राइंगल्स अगर आप ले लेते हो तो इनमें देखो, अगर आप ध्यान से देखते हैं तो इनकी सारी साइड्स जो हैं वो एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगी। यहाँ पर देखना B A is equal to C B ठीक है, B A is equals to C B और इसी तरीके से A D is equals to C D. क्यों? इसका कॉमन रीजन लिख सकते हो, A B C D is a square. उसके अलावा D B is equals to B D common. तो फिर से वही triangle B A D is congruent to triangle B C D by S S S. So by C P C T हमें जो चाहिए था वो निकल के आ जाएगा, angle A D C is equal to angle C D B, A D B is equals to C D B, A D B is equals to C D B और दूसरी तरफ angle A B D is equals to C B D. ठीक है, A B D is equals to angle C B D. Hence proved कि बाइसेक्ट भी कर रही है बी डी एंगल बी और एंगल सी को, ये लिख देना है फिर यहाँ पे thus proved B D bisects angle B and angle D. ठीक है, थोड़ा सा बस ध्यान रख के इजीली काम कर सकते हैं हम। एंगल का साइन बनाना नहीं भूलिए, कॉन्ग्रुएंसी का साइन ये है आपका, फिर इसके अलावा ट्रायंगल का साइन बनाना है। तो ये सब चीज़ें लिखने का एक तरीका होता है, बस यही मेन है जो एग्जाम्स में नंबर कटवा देता है, तो हमें नंबर नहीं कटवाने हैं, अपने लिखने के तरीके के ऊपर पूरा ध्यान जो है वो अपना रखना है। ठीक है, तो नेक्स्ट जो है हमारा वो आता है अब क्वेश्चन नंबर 9। तो 9, 10, 11, 12 क्वेश्चन जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो चलिए फिर तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए, अपने फ्रेंड्स के साथ क्वेश्चंस लगाते रहिए।
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing.